नमस्कार, आप देख रहे हैं Tejas 24 News और मैं हूँ आपके साथ ज्योति कनौजिया। आइए अब नजर डालते हैं खबर की ओर। भाजपा प्रत्याशी ने अपनी ही पार्टी पर लगाया शोषण का आरोप। जनपद रामपुर में भाजपा नेता ने अपनी ही पार्टी पर लगाया शोषण और छल करने का आरोप। प्रेस वार्ता कर उन्होंने कहा कि उनकी पत्नी जो भाजपा समर्थित प्रत्याशी थी और वे जीती हुई थी, उन्हें भाजपा के कई बड़े नेताओं ने और जिला प्रशासन ने मिलकर हारा हुआ दिखा दिया और जो हारा प्रत्याशी था उसे जीता हुआ दिखा दिया। अब भाजपा नेता ने हाई कोर्ट की शरण ली है और उन्हें कोर्ट पर पूरा भरोसा है, जो कोर्ट का फैसला होगा वह सर्वोपरि होगा। जनपद रामपुर में जिला पंचायत सदस्य वार्ड नंबर दो की प्रत्याशी रही इंद्रजीत कौर, जो भाजपा समर्थित प्रत्याशी थी, और उनके पति संतोख सिंह खैरा, जो काफी लंबे समय से भाजपा में जुड़े हुए हैं और काफी अहम और जिम्मेदार पदों पर रहे हैं। अपनी जवानी से युवा मोर्चा से लेकर के आज तक भाजपा से जुड़े हुए और कई अहम जिम्मेदारियाँ भाजपा ने उनको दी हुई है। अब संतोख सिंह खैरा ने अपनी ही पार्टी भाजपा पर उनके बड़े नेताओं का शोषण करने का आरोप लगाया। संतोख सिंह खैरा ने कहा कि उनकी पत्नी इंद्रजीत कौर जीती हुई थी और उनको ही उन्हीं की पार्टी के लोगों ने जिला प्रशासन से साठ गांठ करके हारा हुआ दिखा दिया।
देखिए, राजनीति में दिखने में दिखता कुछ और है और वास्तव में होता कुछ और है। सबसे पहले मैं वार्ड नंबर दो में 2010 में भी महिला सीट थी, मेरी पत्नी उस समय भी चुनाव लड़ी थी। मौजूदा सरकार बसपा की मौजूदा चेयरमैन श्रीमती जाहिदा सलाम के सामने पाँच हज़ार से अधिक वोट लेकर एकमात्र प्रत्याशी थी जिन्होंने बिलासपुर के चार वार्डों में सबसे ज़्यादा वोट लेकर जितने तीनों वार्डों के प्रत्याशियों को वोट नहीं आए थे, उनसे ज़्यादा वोट मेरी पत्नी को आए थे। और उस समय भी हमने भाजपा का झंडा बुलंद करा था जिला रामपुर में। वार्ड नंबर दो की सीट आरक्षित हो गई, ऐसी हो गई। तो मैंने नहीं कहा, जनता ने प्रश्न खड़े करे, मुझसे भी करे कि आपकी सरकार है, उसके बाद वार्ड नंबर दो आरक्षित कैसे हो गया, समझ नहीं आता। मैंने इस बात का कोई मलाल नहीं करा। उसके बाद किसी व्यक्ति ने हाई कोर्ट में आरक्षण प्रक्रिया को चुनौती दी।
और आरक्षण प्रक्रिया दोबारा हुई तो वार्ड संख्या दो को महिला घोषित कर दिया गया। महिला सीट थी और मैंने अपनी पत्नी श्रीमती इंद्रजीत कौर को भाजपा समर्थित प्रत्याशी होने के लिए प्रार्थना पत्र दिया, क्योंकि वो पहले भी 2010 में चुनाव लड़ चुकी थी। भारतीय जनता पार्टी ने, शीर्ष नेतृत्व ने, मैं उनका हार्दिक अभिनंदन, धन्यवाद फिर करता हूँ कि मेरी पत्नी को वार्ड संख्या दो से टिकट दिया और जिस विश्वास के साथ टिकट दिया, उस विश्वास को जनता ने ऐसे कठिन दौर में जहाँ किसान आंदोलन भी चल रहा था, आम आदमी पार्टी ने भी सिख प्रत्याशी उतारा हुआ था और कांग्रेस ने भी सिख प्रत्याशी उतारा हुआ था। ऐसे कठिन दौर में वार्ड संख्या दो की जनता ने हमारी ईमानदारी, लगन, मेहनत, जनता ने उसका फल दिया और मुझे भारी वोटों से 1521 वोटों से जितवाकर भारतीय जनता पार्टी की बिलासपुर पाँच वार्डों में एकमात्र सीट ऐसी कठिन परिस्थितियों में भाजपा को जितवा के दे दी और भाजपा के शीर्ष नेतृत्व का सिर ऊँचा हो गया, पार्टी का सिर गदगद हो गया कि बिलासपुर से एकमात्र सीट वार्ड संख्या दो जीत गई है। मुझे रात को 1521 वोटों से विजेता घोषित कर दिया गया और बधाइयों का तांता लगना शुरू हुआ। माननीय मंत्री सरदार बलदेव सिंह औलख जी ने भी मुझे फ़ोन पर बधाई दी और 1500 से अधिक वोटों पर जीतने के लिए मेरे घर आकर भी बधाई दी। और सो ये भी कहा कि मेरी श्रीमान जिलाधिकारी महोदय से बात हो गई है और आप सुबह आएँ और सुबह आपको सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा। मैं अपने परिवार के साथ सर्टिफिकेट लेने पहुंचा। पहले मैंने जाके माननीय मंत्री जी का उनके घर पर धन्यवाद करा। फ़ोन पर तो मैंने सभी पार्टी के छोटे बड़े वरिष्ठ सभी व्यक्तियों का धन्यवाद कर आशीर्वाद लिया था। तो मैंने माननीय मंत्री से मेरे साथ चलने को कहा कि आप हमारे साथ चलें और इससे हमारी भी शोभा बढ़ेगी और आपकी भी शोभा बढ़ेगी कि वार्ड संख्या दो में आपका प्रत्याशी जीत के आया, भाजपा का प्रत्याशी जीत के आया है। और जब मुझे सर्टिफिकेट मिलेगा और मेरे समर्थक जब मेरे गले में हार डालेंगे तो मेरी इच्छा है कि पहला हार आपके और पार्टी के सम्मानित सभी बड़े पदाधिकारी, चाहे जिलाध्यक्ष जी हैं, सभी लोगों के उस समय मैं बुला लूँगा और सारे पार्टी के बड़े नेताओं के बीच में मैं सर्टिफिकेट लूँगा। माननीय मंत्री जी ने कहा कि आप चले जाएं, सर्टिफिकेट तैयार है, सर्टिफिकेट लेके वापस आ जाएं। जब मैं जिला पंचायत भवन गया तो शायद आपको याद होगा कि उस समय सबसे पहला इंटरव्यू आपने ही लिया था।
ईटीवी का मैं धन्यवाद करता हूँ, आपने इंटरव्यू लिया और मैंने वहीं जिला पंचायत भवन से खड़े होकर वार्ड संख्या दो की जनता का और शीर्ष नेतृत्व का धन्यवाद करा। लेकिन उसके बाद मुझे क्या पता था कि तीन तारीख की रात को मुझे विजेता घोषित करने के बाद मेरे साथ इतना बड़ा खेल हो चुका है और हारा हुआ प्रत्याशी अंदर और उसके समर्थकों का बोलबाला और भीड़। मेरे बार बार माननीय मंत्री जी को आग्रह करने और वो उस दौर में मेरे साथ कोई भी अप्रिय घटना घट सकती थी। मैं परिवार के साथ सर्टिफिकेट लेने गया था, मैं कोई लड़ाई झगड़ा करने नहीं गया था। जीता हुआ व्यक्ति कभी भीड़ लेके नहीं जाता है। मैं सर्टिफिकेट लेने गया था, लेकिन वहाँ आक्रोशित भीड़ और बोलबाला और वहाँ का माहौल देख के मैंने माननीय मंत्री से आग्रह करा कि यहाँ जो कुछ मैंने सोचा नहीं उससे उल्टा रहा, आप आ जाएं। माननीय मंत्री जी ने आने से मना कर दिया और मुझे वापस अपने घर बुला लिया। और माननीय मंत्री जी ने अधूरी सूचना, जहाँ तो फिर फ़ोन करा नहीं है तो करा है, मुझे सर्टिफिकेट के लिए क्यों बुला लिया। और जो अप्रिय घटना के बाद वहाँ इंटरव्यू अफसान खान दे रहे थे कि संतोख सिंह खैरा मेरे साथ बेईमानी कर रहा है और मेरा सर्टिफिकेट रुकवाया रुकवा रखा है, तो मेरी छवि भी धूमिल की जा रही है और मेरे साथ अन्याय हो रहा है, कहीं ना कहीं गड़बड़ है। और जिन लोगों ने मेरी मदद करी मैं उनके नाम भी समय आने पर खोलूँगा, और जिन लोगों ने मेरे, मेरे साथ गलत करा वो भी नाम मैं खोलूँगा। अभी मैं नाम नहीं खोल रहा, मैं सिर्फ वा-, वास्तविकता बता रहा हूँ। और जो व्यक्ति अफसान खान मीडिया में मेरे पर सर्टिफिकेट रुकवाने का दावा कर रहा था और सोलह सौ अट्ठावन वोटों से विजयी घोषित होने का दावा कर रहा था, वो सर्टिफिकेट लेने के बाद 700 वोटों का जीत का अंतर, 700 वोटों का जीत का अंतर का सर्टिफिकेट लेकर चला गया। और देखिए अफसान खां मीडिया के सामने पीडीएफ दिखा रहा है, सोलह सौ अट्ठावन वोट का दावा कर रहा है। मेरे पार्टी के बड़े नेता मुझे समझा रहे थे कि देखिए आपके पास क्या है, उसके पास तो पीडीएफ है। मुझे जब अधिकारियों ने पीडीएफ ही नहीं दी तो मैं पीडीएफ कहां से दिखाता। जब अफसान खान सोलह सौ अट्ठावन का सर्टिफिकेट पीडीएफ का दावा और ये दावा कर रहा है कि एडीएम ने मुझे दिया है और भाजपा के प्रत्याशी मेरे साथ बेईमानी कर रहे हैं, तो जब उन्हें 700 का सर्टिफिकेट मिला तो वो आ उन्होंने नौ सौ अट्ठावन वोट का, सोलह सौ अट्ठावन वोटों में, सोलह सौ अट्ठावन वोटों में से माइनस सात सौ, जब नौ सौ अट्ठावन वोटों की उनके साथ बेईमानी हुई उनके कथनानुसार, तो उन्होंने इसकी शिकायत आज तक उप जिलाधिकारी महोदय, चुनाव आयोग, जहां सच्चा आदमी जिस प्रकार मैं हाईकोर्ट गया हूं, उन्होंने आज तक शिकायत क्यों नहीं करी। लेकिन अभी मैं माननीय हाईकोर्ट चला गया हूं। हाई कोर्ट में जाके मैंने रिट पिटीशन दाखिल कर दी है और सबूतों के साथ गया हूं, एविडेंसों के साथ गया हूं। जो जो क्योंकि मैं सब मीडिया से लगातार इंटरव्यू चल रहे हैं, मैं सारे रिकॉर्ड दिखा चुका हूं। और वार्ड संख्या दो हाफिज अब्दुल सलाम एक बड़ा नाम है और दो बार वह खुद और उन, उनकी धर्मपत्नी श्रीमती जायदा सलाम जी जिला पंचायत अध्यक्ष रह चुकी हैं। इस बार उनकी जमानत भी जब्त हो गई है। कुछ लोगों को हजम नहीं हुई। ऐसा ना हो कि संतोख सिंह खैरा की पत्नी श्रीमती इंद्रजीत कौर को पार्टी जिला पंचायत अध्यक्ष की प्रत्याशी घोषित कर दें। मैं न्यायालय से न्याय मुझे मिलेगा और जो भी फैसला न्यायालय करेगा, व्यक्ति न्यायालय तक जा सकता है, न्यायालय से गुहार कर सकता है। सच्चा व्यक्ति गुहार करता है, झूठा व्यक्ति न्यायालय नहीं जाता। अगर मुझे न्याय नहीं मिला माननीय हाई कोर्ट से, तो जो फैसला आएगा वो न्यायालय का मैं मानूंगा। न्यायालय सर्वोपरि होता है, वो मेरे पक्ष में आए या मेरे विपक्ष खिलाफ आए, न्यायालय में अंतिम लड़ाई अंत तक लड़ूंगा, उसे तो मैं स्वीकार करूं, न्यायालय से बड़ा कोई नहीं। लेकिन दूसरी लड़ाई मैं पार्टी के अंदर लड़ूंगा। अगर पार्टी के अंदर मुझे न्याय नहीं मिला तो मैं सारे अपने शुभचिंतकों के साथ बैठकर और अपनी मीडिया के माध्यम से जो बात रख रहा हूँ, सारी बात उनसे रख के जो मेरे समर्थक और शुभचिंतक फैसला लेंगे, उस फैसले में वो फैसला कितना भी बड़ा हो उसे लेने में मैं संकोच नहीं करूँगा। मैं वो शख्स हूँ, मैं कायर नहीं हूँ। अगर मैं चुनाव हारा होता तो मैं पहला शख्स होता जो अफसान खान को गले मिलके बधाई देता। देखिए, जिस दिन मैंने रिट पिटीशन दाखिल की है उस दिन तक भी चुनाव होने के एक हफ्ता हो गया था, उस दिन तक भी सवार के अंदर जो क्योंकि बिलासपुर और सवार संयुक्त रूप से वार्ड संख्या दो है। सवार की फीडिंग उस दिन तक नहीं हुई थी और मैंने आरओ सवार से बात आज तक कर रहा हूँ, लेकिन मुझे उन्होंने फीडिंग देने से, पीडीएफ देने से मना कर दिया और ये कहा है कि हमने किसी को पीडीएफ जारी नहीं की, आपको कैसे कर दें। तो मैंने जब ये कहा कि आपने अफसान खान को क्यों दी है पीडीएफ, उन्होंने कहा मैंने किसी को पीडीएफ नहीं दी है। तो मुझे अभी तक ना तो पीडीएफ उपलब्ध कराई गई है और ना ही मुझे रिट डालते समय तक मैंने चेक करा था, उस समय तक फीडिंग नहीं हुई थी, लेकिन मैंने फोन से पीडीएफ मांगी है, मुझे पीडीएफ अभी तक सवार की दी नहीं गई है।
ऐसी ही खबर से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहें Tejas 24 News.